देखिए आज के वीडियो सेशन में कंप्लीट हिंदी कोर्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं और देखिए लेक्चर फर्स्ट होने वाला है और इस लेक्चर में हिंदी वर्णमाला के अंतर्गत सघोष, अघोष, अल्पप्राण, महाप्राण, लुंठित, पारसिक, उत्क्षिप्त, अयोगवाह, ये जो ऐसी टर्मोलॉजी है हिंदी की। फिर इचुह यसानाम तालुह, ऋटुरसाणाम मूर्धा, दंत, ओष्ठ, नासिका, कंठ तालु, ये सारी जो चीज़ें हैं ये आपको बहुत परेशान करती हैं, एक पैनिक क्रिएट करती हैं। लेकिन आज के बाद इनकी ऐसी हवा निकालेंगे कि कभी भी आपको परेशान नहीं करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो सेशन को यहीं पर स्टार्ट करेंगे। क्रम वाइज पॉइंट बाय पॉइंट चीज़ों को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखते हैं क्या कुछ हिंदी वर्णमाला। देखिए सबसे पहले वर्ण। देखिए वर्ण क्या है, भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण या ध्वनि कहलाती है। कहीं भी अगर क्वेश्चन आए कि भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है तो सीधे से आप क्या करेंगे, वर्ण लिखेंगे, वर्ण या ध्वनि। जो स्मॉलेस्ट यूनिट यूनिट है हिंदी लैंग्वेज की वो वर्ण है, ठीक है। अब अगला है वर्णमाला। देखिए वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्णों को अगर व्यवस्थित क्रम में आप रख दें तो जो बनेगी वह वर्णमाला बनेगी। एक प्रकार से जो फूलों की माला हो जाती है वो फूलों को गूंथ दिया जाए अगर तो एक माला बन जाती है। तो फिर इसी तरह वर्णों को जब गूंथ दिया जाए, एक धागे में पिरो दिया जाए या व्यवस्थित क्रम में लिख दिया जाए तो वो वर्णमाला बन जाती है। अब स्वर को देख लेते हैं। What is vowel. देखिए स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले जो ये वर्ण है ना, ये स्वर कहलाते हैं। जो स्वतंत्र रूप से उच्चारित हों, जिनके उच्चारण में किसी की हेल्प ना लेनी पड़े, मदद ना लेनी पड़े, that is क्या, वॉवेल। अब स्वरों का वर्गीकरण जो है वो लगे हाथ देख लेते हैं। देखिए स्वर तीन प्रकार के होते हैं। पहला ह्रस्व स्वर, दूसरा है दीर्घ स्वर और तीसरा है प्लुत स्वर। तो ह्रस्व स्वर क्या है, देखिए ऐसे स्वर जिनके उच्चारण में एक मात्रा का समय लगेगा वो ह्रस्व स्वर कहलाएंगे। जैसे आ, ई, उ, री, ये कुल मिलाकर चार ह्रस्व स्वर हिंदी वर्णमाला में होते हैं। दीर्घ स्वर की बात करें तो जिन वर्णों के उच्चारण में दो मात्रा का समय लगेगा वो दीर्घ स्वर कहलाएंगे। जैसे बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए, ऐ, ओ, औ, ये सभी क्या हैं, दीर्घ स्वर हैं। क्लियर हो गया। अब प्लुत स्वर देख लेते हैं। देखिए जिन वर्णों के उच्चारण में तीन मात्रा का समय लगेगा वो प्लुत स्वर के अंतर्गत आएंगे, जैसे ओम।
अब दोस्तों क्या है, हम स्वरों के बारे में देख लेते हैं कि कुल स्वर कितने होते हैं। देखिए छोटा आ, बड़ा आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, री, फिर ए, ऐ, ओ, औ, ये सारे क्या हैं? इतने स्वर हैं, ठीक है। मूल स्वर यही ग्यारह हैं, ये कुल मिलाकर ग्यारह मूल स्वर हैं। और इसके बाद एट लास्ट जो अन और आहा होते हैं ना, ये अयोगवाह के अंतर्गत आते हैं। तो अन और आहा को सम्मिलित रूप से अयोगवाह कहा जाता है, समझ जाइए। जिसमें अन्न क्या है, ये अनुस्वार है, और आहा क्या है, विसर्ग है। कहीं भी पूछा जाए अनुस्वार क्या है तो अन्न को अनुस्वार कहेंगे, और विसर्ग क्या है तो आहा को विसर्ग कहेंगे, और इन दोनों को सम्मिलित रूप से अयोगवाह कहते हैं। देखिए, हिंदी व्याकरण के अंतर्गत एक प्रश्न पूछा जाता है कि हिंदी वर्णमाला में कुल अयोगवाहों की संख्या कितनी है, तो आप दो लिखेंगे। और मूल स्वरों की संख्या कितनी है पूछा जाए तो बेझिझक आज से दुनिया का कोई भी प्रश्न पूछा जाए उसमें मूल स्वरों की संख्या हिंदी वर्णमाला में कितनी देनी है दोस्तों, ग्यारह देनी है, ठीक है। बहुत सारी पुस्तकें ऐसी हैं भ्रामकता के तौर पर चलाई जाती हैं, वहां पर तेरह दिया जाता है, कुछ और दिया जाता है, दस दिया जाता है, लेकिन हिंदी वर्णमाला में अगर मूल स्वर देखेंगे तो ग्यारह ही हैं। अब व्यंजनों के बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। देखिए, का खा गा घा अंगा, चा छा जा झा इया, टा ठा डा ढा अड़ा, ता था दा धा ना, पा फा बा भा मा, ये कुल मिलाकर का से माँ तक है ना जो दोस्तों, ये पच्चीस स्पर्श व्यंजन है। व्यंजनों का भी वर्गीकरण है, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, ऊष्म व्यंजन, संयुक्त व्यंजन, उत्क्षिप्त व्यंजन, पार्श्विक व्यंजन, लुंठित व्यंजन। तो ये सारी के सारे के बारे में हम देखेंगे। तो सबसे पहले स्पर्श व्यंजन बहुत पूछा जाता है कि स्पर्श व्यंजनों की संख्या कुल कितनी है, तो धड़ाक से बताएंगे पच्चीस है। और कहां से कहां तक, का से मां तक, ये सभी क्या हैं, स्पर्श व्यंजन है, ठीक है मित्रों। तो ये पच्चीस स्पर्श व्यंजन है। अंतस्थ व्यंजन पॉपुलर क्वेश्चन रहा किसी भी प्रतियोगी परीक्षा का, यारा लावा, कुल मिलाकर चार, यारा लावा, यारा लावा, यारा लावा, या र लावा, एक माला बना लीजिए, गीत संगीत बना लीजिए कि यारा लावा that is अंतस्थ व्यंजन। तो यारा लावा कुल मिलाकर चार अंतस्थ व्यंजन है, कभी जिंदगी में अब नहीं भूलेगा। देखिए, सा खा सा हा या सा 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 हा, सा खा सा हा, ये ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। ऊष्म व्यंजन क्यों कहते हैं? क्योंकि इनके उच्चारण में एक ऊष्मा सी निकलती है, एक रगड़ के बाद इन जो वर्णों की आवाज बाहर निकलती है हमारे मुखार बिंदु से, इस वजह से इनको ऊष्म व्यंजन के अंतर्गत रखा जाता है। ऊष्म व्यंजन पूछ लिया जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा ऊष्म व्यंजन है, सा दे दिया, ये रा दे दिया, ये छा दे दिया, त्रा दे दिया, तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार ये ऊष्म व्यंजन क्या है। तो ऊष्म व्यंजन क्या है, सा खा सा हा, कुल मिलाकर ये चार ऊष्म व्यंजन हैं। अब हम बात करेंगे संयुक्त व्यंजनों की। देखिए, संयुक्त व्यंजन कुल मिलाकर मूलतः देखें तो चार हैं।
छ, त्र, ज्ञ और स्रा अक्सर पूछा जाता है संयुक्त व्यंजन। देखिए का और सा ये मिला के क्या बनेगा, छा बनेगा। ता और रा ये मिला के त्रा बनेगा। जा और इया ये मिला के ज्ञा बनेगा। सा और रा ये मिला के क्या, स्रा बनेगा। देखिए आपको कंफ्यूज भी किया जाता है, का और सा दे देगा इस तरह आपको, ये गलत है, ये का होगा और ये सा पूरा होगा। अगर थोड़ा सा हलंत लगाएगा तो आ लास्ट में हलंत निकाल के रखेगा। तो ये वर्गीकरण आपको पूछ लिया जाता है। अब देखिए उत्क्षिप्त व्यंजन के बारे में डिस्कशन करें। देखिए डा और ये ढा ढक्कन जो होता है ना, डा ढा, तो ये उत्क्षिप्त व्यंजन के अंतर्गत आता है। डा के अंतर्गत ये थोड़ी सी बिंदी लगा दे और ढा के नीचे थोड़ी सी बिंदी गोली लगा दे तो ये उत्क्षिप्त व्यंजन है। ठीक है, इट इज क्लियर. उत्क्षिप्त व्यंजन दो हैं, डा और ढा। अब उत्क्षिप्त व्यंजन आपके समझ में आ गया होगा, अंगा से कंफ्यूज ना हो जाए, यहां पर बुंदा रहता है अंगा में, ठीक है, तो ये अंगा है और ये ये डा है और ये उत्क्षिप्त व्यंजन है। ठीक है, नीचे थोड़ा सा अगर गोली रख दे। अब पार्श्विक व्यंजन पूछे तो जो ला लट्टू होता है ना, ला से लट्टू, ये पार्श्विक व्यंजन होता है। पार्श्विक रट लें इसको, रट लें। डा ढा ये क्या है, उत्क्षिप्त व्यंजन। ला क्या है, पार्श्विक व्यंजन। या और वा ये अर्धस्वर हैं, दो अर्धस्वर हैं, या और वा। अर्धस्वरों की संख्या कितनी है हिंदी हिंदी वर्णमाला में, दो है, या और वा है। ठीक है दोस्तों, ये आपके दो अर्धस्वर हैं। अब लुंठित व्यंजन या प्रकंपित व्यंजन पूछे जाते हैं, तो रा को लुंठित व्यंजन या प्रकंपित व्यंजन भी कहते हैं। अब अनुनासिक व्यंजन पूछ लिया जाता है, तो अंगा, इया, आड़ा, ना और मा, ये कुल मिलाकर पांच क्या हैं, अनुनासिक व्यंजन हैं। ठीक है, अंगा, इया, आड़ा, ना और मा, ये पांच अनुनासिक व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। अब देखिए अल्प प्राण महाप्राण पूछा जाता है, तो देखिए अल्प प्राण के बारे में बता दें कि जो पहला, तीसरा और पांचवां वर्ण होगा वो अल्प प्राण के अंतर्गत आएगा, जबकि दूसरा और चौथा जो वर्ण होगा वो महाप्राण के अंतर्गत आएगा। ठीक है, तो अल्प प्राण क्या है, पहला, तीसरा और पांचवां। ये पहले, तीसरे और पांचवें वर्ण को अल्प प्राण कहेंगे, जबकि दूसरे और चौथे वर्ण को क्या कहेंगे, महाप्राण कहेंगे। ठीक है, सा, खा, सा, हा, ये चार महाप्राण के अंतर्गत आते हैं। अब देखिए सघोष और अघोष के बारे में बात कर लें। देखिए सभी स्वर प्रत्येक व्यंजन वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवां वर्ण, समझ रहे हैं, सभी स्वर मतलब आ से लेकर औ तक, ये सभी स्वर और प्रत्येक व्यंजन वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा, तीसरा चौथा पांचवा, ये क्या है? सघोष है। अघोष क्या है? जिसमें बहुत कम समय लगेगा उच्चारण में, पहला और दूसरा वर्ण, प्रत्येक व्यंजन वर्ग का पहला और दूसरा वर्ण जो होगा, पहला और दूसरा वर्ण, ये का खा चा छा टा ठा, ये सब क्या हो जाएंगे? अघोष के अंतर्गत आ जाएंगे। ठीक है, तो ये अघोष और सघोष, महाप्राण अल्प प्राण के बारे में कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। महाप्राण क्या है? दूसरा और चौथा वर्ण क्या होगा? महाप्राण। पहला तीसरा पांचवा, ऑड में वन थ्री फाइव, ये क्या है? महाप्राण है। सघोष के अंतर्गत क्या आएंगे? सभी स्वर आएंगे। तीसरा चौथा पांचवा, ये सभी क्या है? सघोष है, और जिसमें थोड़ा सा उच्चारण में समय लगेगा हल्का सा, वो अघोष के अंतर्गत आएगा। अब क्या है, उच्चारण स्थान को लेकर हम चर्चा कर लेते हैं। देखिए, उच्चारण स्थान से लेकर बहुत प्रश्न बनते हैं, इसके लिए आपको कुछ सूत्र हैं उनको रट लेना है। उच्चारण वर्ण हैं, उच्चारित होने वाले वर्ण हैं, और फिर स्थान के आधार पर इनको आप कर लेंगे। देखिए, कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ, नासिका, कंठ तालु, कंठोष्ठ, दंतोष्ठ, जिह्वा, नासिका, कुल मिलाकर इन ग्यारह जगहों से उच्चारण होता है वर्णों का। तो देखिए सूत्र क्या है, कंठ से उच्चारित होने वाले वर्णों का सूत्र क्या है? अकुह विसर्जनीया नाम कंठ। इस सूत्र को आप रट लें, अकुह विसर्जनीया नाम कंठ, यानी कि आ का वर्ग, हा विसर्जनीया नाम मतलब विसर्ग, ये सारे क्या हो जाएंगे? कंठ से उच्चारित होंगे। आ का वर्ग, का वर्ग में या क्या आएगा? का खा गा घा, ठीक है। तो और इसके बाद का खा गा घा अंगा हो गया, और इसके बाद हा और विसर्ग, ये सारे क्या आएंगे? देखिए यहां पर ये कंठ से उच्चारित होंगे। और इचु यशा नाम तालु, मतलब ई और चा वर्ग, चा छा जा झा इया, ये तालु से उच्चारित होंगे। और या और सा, ये तालु से। मूर्धा क्या है? ऋतु रसाणाम मूर्धा, ऋतु रसाणाम मूर्धा मतलब री टा वर्ग, अड़ा रा और सा, ये मूर्धा से है। दंत से क्या है? ऋतु लशा नाम दंता, ली ता वर्ग और ला और शा, ये सभी दंत से उच्चारित होंगे। ओष्ठ से उपूप, उपू पद्म निया नामोष्ठव, मान यानी कि छोटा उ बड़ा उ पा फा बा भा मा, ये क्या है? ओष्ठ से उच्चारित होंगे। और नासिका, नासिका से कौन उच्चारित होंगे?
इया अंगा मा अड़ा ना, इया मंगणना नाम नासिका चा, यानी कि इया अंगा मा अड़ा और ना, ये सब कहाँ से उच्चरित होंगे? नासिका से। ये दोस्तों यहाँ पे थोड़ी सी गलती है, यहाँ पे ये सारे जो पांच हैं ये नासिका से हैं, तो यहाँ से आप ये लास्ट वाले निकाल देंगे, ठीक है, मतलब चा छा जा झा इया निकाल देंगे, चा छा जा झा तक रहेगा, टा ठा डा ढा तक रहेगा, ठीक है, अड़ा नहीं रहेगा, ठीक है, चूंकि ये नासिका से उच्चरित होते हैं। कंठ तालु से बात कर लें, ए ऐ अदयतोह कंठ तालु, मतलब ए और ऐ ये कंठ तालु से उच्चरित होंगे। कंठोष्ठ उदौतोह कंठोष्ठम, मतलब ओ औ ये कंठोष्ठ से उच्चरित होंगे। अब दंतोष्ठ से वकारस्य दंतोष्ठम, यानी कि वा जो है ये दंतोष्ठ से, दांत और ओंठ दोनों से इसका उच्चारण होगा। जिह्वा, देखिए जिह्वा मतलब जीभ से, जिह्वा मूलीयस्य जिह्वा मूलम, मतलब केवल जिह्वा मूलीय वर्ण, ये आपके मतलब का नहीं है। नासिका क्या है? नासिका अनुस्वारस्य, केवल अनुस्वार मतलब जिसमें ये बिंदी लगे रहेंगे वो नासिका से सिर्फ उच्चरित होंगे। तो कुल मिलाकर ये दोनों आप हटा दीजिए, यही पूछे जाते हैं नौ तक। दंतोष्ठ, कंठोष्ठ, कंठ तालु, कंठ से, मूर्धा से, दंत से, ओष्ठ से और नासिका से, कंठ से, ये सारे के सारे रट लीजिए। अब ओवरव्यू लें तो कुल स्वर कितने हैं? ग्यारह हैं। कुल व्यंजन तैंतीस हैं। कुल वर्ण कितने हैं? बावन हैं। तो ये दोस्तों विद इन फिफ्टीन मिनट हमने क्या है पूरे कंप्लीट हिंदी कोर्स के अंतर्गत हिंदी वर्णमाला को डिस्कस कर लिया है। अब हिंदी वर्णमाला की जो लेक्चर फर्स्ट है वो कुल मिलाकर थ्योरेटिकल क्लास है, तो थियरी आपका कंप्लीट हो गया। अब इसके प्रैक्टिस पेपर पर हम डिस्कशन करेंगे, यानी कि कंप्लीट हिंदी कोर्स में क्या करेंगे, हम पहले थियरी को डिस्कस करेंगे, फिर इसके बाद उसके हम कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाने के बाद क्वेश्चंस को सॉल्व कराएंगे, तब देखिएगा आप पारंगत हो जाएंगे। तो कुल मिलाकर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।